हाय फ्रेंड्स, मैं विवेक सिंह राजपूत आप सभी का स्वागत करता हूं अपने vsr adda पे। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए eduteria का 10 नंबर सीरीज लेकर आया हूं और ये Set नंबर 10 है और ये आखिरी सीरीज है, ठीक है। eduteria का Set नंबर 10, Set नंबर आपका कौन सा है सर? ये 10 है। तो वैसे बच्चे जो पूरे 2023 का फ्रॉम जनवरी से लेके फरवरी 2024 तक जो एक भी करंट अफेयर नहीं पढ़े हैं, मैं बताता हूं eduteria का जो 10 सेट है अगर आप पूरा का पूरा देख लोगे तो एक भी सवाल आपका परीक्षा में नहीं छूटने वाला, ठीक है। तो मैं शुरुआत करने से पहले मैं बोलना चाहता हूं कि education is not the learning of facts, education is not the learning of facts but the training of the mind to think. मतलब कहने का मतलब हुआ कि पढ़ाई का मतलब ये नहीं हुआ कि आप चीजों को बस रटो, आप उसके बारे में सोचो कि आखिर ये ऐसा हो रहा है, अपने माइंड को ट्रेंड करोगे अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो क्यों हो रहा है, इसके पीछे क्या लॉजिक है, ठीक है। तो चलिए आपका ज्यादा समय ना लेते हुए आज का हम पहला सवाल लेते हैं कि हाल ही में नियुक्त हुए व्यक्तियों में निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है। मतलब पूछ रहा है कि कौन इसमें से सही है। तो देखते हैं, राजेश नाम्बियार नेस्कॉम के अध्यक्ष हैं, बिल्कुल सर हैं, नेस्कॉम के अध्यक्ष हैं, बिल्कुल हैं। ब्राइस ओली गैमा गैबॉन के राष्ट्रपति हैं, बिल्कुल हैं सर। सातो लिक किलमैन वानुअतु देश के प्रधानमंत्री हैं, बिल्कुल है सर। जया वर्मा सिन्हा रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बन गई हैं, बिल्कुल सही है। यानी कि जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ये आपका ई नंबर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल लेते हैं कि हाल ही में हुए निधन के संबंध में कौन सुमेलित है। अभी जो हाल में जो निधन हुआ है, प्रतिष्ठित जो मोस्ट फेमस लोग थे, तो उसमें से चेक करते हैं कि इसमें से कौन सा सही है। तो पहला है सर हीथ स्ट्रीक, ये जिम्बाब्वे के पूर्व कप्तान थे, बिल्कुल थे सर। मालिनी राजरूकर राष्ट्रीय संगीत, बिल्कुल ये सही है। उस्ताद अली जकी हैदर वीणा वादक थे, बिल्कुल यहाँ तो राइट ऑप्शन इसका कौन सा हो जाएगा सर? डी नंबर। अगला है ओमान में आयोजित पहले पुरुष hockey S five S Asia cup 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? तो सर ये आपका भारत ने जीता है। किसने जीता है? भारत ने। अगला है संयुक्त राज्य अमेरिका के <clears throat> किस राज्य ने औपचारिक रूप से अक्टूबर को हिंदू विरासत माह के रूप में नामित किया है? मतलब अक्टूबर महीने को हिंदू विरासत माह बोला है, तो ये है सर आपका जॉर्जिया। कौन है सर ये? जॉर्जिया। चलिए अगला सवाल लेते हैं सर। <clears throat> सॉरी थोड़ा सर्दी हो रखा है तो no need to worry, I am trying कि मेरा आवाज जितना ज्यादा तेज निकले थोड़ा अच्छा भी निकले, कोई बात नहीं, आपको कॉन्सेप्ट आपके माइंड में जाना चाहिए, ठीक है। चलो अगला सवाल है कि किस परियोजना के तहत भारत ने विश्व के पहले पोर्टेबल आपदा अस्पताल का अनावरण किया है जिसे आरोग्य मैत्री क्यूब के नाम से जाना जाता है? तो ये अब इसका राइट आंसर हो जाएगा सर, इस प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट भीष्म। नेक्स्ट है सर, कि हैदराबाद स्थित किस रोबोटिक्स कंपनी ने इंद्रजाल नामक कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई द्वारा संचालित एक अभिनव स्वायत्त एंटी ड्रोन प्रणाली विकसित की है? ये किसने किया है सर? तो ये आपका ग्रेने रोबोटिक्स ने किया है। चलिए अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने देश के सबसे बड़े स्वदेशी 700 मेगावाट काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र यूनिट तीन ने पूरी क्षमता से परिचालन शुरू किया है? ये कहाँ पे हुआ है सर? तो ये आपका गुजरात में हुआ। कहाँ पे? गुजरात में। चलिए अगला सवाल है, केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल पीयूष गोयल ने किस शहर में स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री आर के शनमुगम चेट्टी की प्रतिमा का अनावरण किया है? ये कहाँ पे किया गया है सर? ये जगह का नाम पूछ रहा है, तो ये कहीं और नहीं बल्कि कोयम्बटूर, कोयम्बटूर में किया गया है। कोयम्बटूर कहाँ पे है सर? तो आपका तमिलनाडु में। अगला है, किस संगठन के संस्कृति मंत्रियों की बैठक के परिणाम दस्तावेज को काशी कल्चर पाथवे नाम दिया गया है? काशी कल्चर पाथवे किसको दिया गया है सर? तो ये जी ट्वेंटी में, जी ट्वेंटी ने दिया, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, हाल ही में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 जीतने वाले आर रवि कन्नन है, क्या है सर वो? तो एक ऑन्कोलॉजिस्ट है। क्या है सर ये? ऑन्कोलॉजिस्ट। नेक्स्ट है, सैंतीस वर्षों के बाद भारत के शीर्ष शतरंज खिलाड़ी के रूप में प्रसिद्ध विश्वनाथ आनंद की जगह किसने ली है? विश्वनाथ आनंद की जगह किसने ली है सर? तो डी गुकेश ने ली है। किसने ली है? डी गुकेश। चलिए अगला सवाल देखते हैं सर, निम्नलिखित में से किस टीम ने डुरंड कप 2023 ट्रॉफी जीती है? तो डुरंड कप 2023 जीतने वाला कौन सा टीम बन गया है सर आपका? तो ये आपका मोहन बागान। किसने सर? मोहन बागान ने। चलिए अगला है, हाल ही में किस देश ने अपनी पहली न्यूक्लियर अटैक सबमरीन लॉन्च की है? पहली nuclear submarine attack submarine launch करने वाला कौन सा देश है सर? तो आपका उत्तर कोरिया। निम्नलिखित में से किसने भारत का पहला यूपीआई एटीएम लॉन्च किया है? यूपीआई का एटीएम लॉन्च करने वाला भारत का पहला कौन सा बन गया है सर? तो ये बन गया है सर हिताची पेमेंट सर्विसेज। कौन सा सर? Hitachi payment services. चलिए अगला है, देश के पहले सौर शहर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो सर देश के पहले सौर शहर का उद्घाटन आपका सांची में किया गया। कहाँ पे सर? सांची में। अगला है, हाल ही में मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स द्वारा युद्धपोत महेंद्रगिरी का निर्माण किस परियोजना के तहत किया गया है? तो सर किस परियोजना के तहत किया गया है? तो परियोजना 17 ए के तहत युद्धपोत महेंद्रगिरी का निर्माण किया गया। चलिए अगला सवाल है, हाल ही में 2023 टाटा स्टील शतरंज इंडिया महिला रैपिड टूर्नामेंट किसने जीता है सर? तो ये जीतने वाले कोई और नहीं बल्कि दिव्या देशमुख जी है। कौन है? दिव्या देशमुख।
नेक्स्ट सवाल है, अगली अपनी तरह की पहली ड्रोन प्रदर्शनी सह प्रदर्शन भारत ड्रोन शक्ति 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो सर ये कहाँ पे किया गया है? तो ये आपका गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में किया गया था। अगला सवाल है सर, दक्षिण कोरिया के प्योंगचांग में आयोजित छब्बीसवीं आईटीटीएफ एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 में भारतीय पुरुष टीम ने कौन सा पदक जीता है? ये वीवीआई क्वेश्चन है बेटा, इसको तो बिल्कुल मिस नहीं करना। तो ये कौन सा पदक जीता है? तो सर ये आपका कांस्य पदक जीता है। देश का पहला मंदिर संग्रहालय किस राज्य में बनाया जाएगा? देश का पहला मंदिर संग्रहालय पूछ रहा कहाँ बनाया जाएगा? तो ये आपका अयोध्या उत्तर प्रदेश में बनाया जाएगा। अगला सवाल है, दुनिया की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित की गई? तो ये आपका नई दिल्ली में स्थापित की गई सर। अब आपके लिए सवाल है कि नई दिल्ली में कहाँ पर स्थापित की गई है? आप कमेंट बॉक्स में इसका रिप्लाई देना, नहीं तो बाद में मैं आपको इसका रिप्लाई खुद ही दे दूंगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने पहले पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन 2023 से संबंधित कौन सा दस्तावेज जारी किया है? कौन सा दस्तावेज जारी किया है सर? तो ये आपका गुजरात घोषणा जारी किया है। अगला, निम्नलिखित में कौन सा राज्य वर्ष 2024 में जायद चैरिटी मैराथन की मेजबानी करेगा? तो सर ये आपका तेलंगाना करेगा। कौन करेगा सर? तो ये आपका तेलंगाना करेगा। अगला है सर, हाल ही में किस देश ने दुनिया के पहले पोर्टेबल आपदा अस्पताल का अनावरण किया है जिसे आरोग्य मैत्री क्यूब के नाम दिया गया है? तो सर ये कोई और नहीं बल्कि भारत ने किया। किसने किया है सर ये? भारत ने। मास्को में आयोजित पहले ब्रिक्स इनोवेशन फोरम में किसे वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? किसे सम्मानित किया गया सर वर्ल्ड इनोवेशन से? तो ये आपका शांता भोटम जी को किया गया है। चलिए अगला सवाल है, हाल ही में जापान में मिस इंटरनेशनल पेजेंट में किसने मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता है? तो ये है आपकी परवीना आंजना। ये बेटा आप जो अभी जो टेस्ट अभी चल रहा है एडुटेरिया का टेस्ट सीरीज आपका ये है आपका करंट अफेयर का 1 जनवरी 2023 से लेके 7 फरवरी 2024 तक आपको पूरा का पूरा इस सेट में आपको सवाल मिल जाएगा। ये सेट नंबर आपका बेटा 10 है और इससे पहले हमने 9 सेट ऑलरेडी करा रखा है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप जाओ जाकर करंट अफेयर चेक करो, आपको वहां पे मिल जाएगा। तो अगला सवाल देखते हैं, नरगिस मोहम्मद हसन जई ने मानवाधिकारों के प्रति अपनी दृढ़ प्रतिबद्धता के लिए स्वीडन में 2023 विश्व नोबेल शांति पुरस्कार जीता है, वह किस देश की है?
तो सर वो ईरान की रहने वाली है। कहाँ की है सर वो? ईरान की रहने वाली है। अगला सवाल है सर, कनाडाई क्रिकेटर इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर कौन है? तो यह है सर डैनियल मैकगेही। कौन है सर? डैनियल मैकगेही। अगला है, 2 सितंबर को सूर्य का अध्ययन करने वाली पहली अंतरिक्ष आधारित भारतीय वेधशाला आदित्य एल वन को किस प्रक्षेपण यान से छोड़ा गया? किस प्रक्षेपण यान से छोड़ा गया था सर? तो ये आपका P S L V C fifty seven. आपको सी फिफ्टी सेवन से भी याद रखोगे तो ये आपको सर याद रहेगा, ठीक है। चलिए, कौन सा मंत्रालय ग्लोबल इंडियाई इंडियाई 2023 के पहले संस्करण का आयोजन करेगा? कौन सा मंत्रालय करेगा सर? तो आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय करेगा। चलिए अगला सवाल लेते हैं सर, निम्नलिखित में से किसे भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर को अमेरिका में स्थित पत्रिका ग्लोबल फाइनेंस ने शीर्ष केंद्रीय बैंकर का सम्मान प्रदान किया है? तो सर ये आपका शक्तिकांत दास जी को प्रदान किया गया, ठीक है। Doctor VG Patel memorial award 2023 ने किसे सम्मानित किया गया? तो doctor VG Patel memorial award 2023 से किसको सम्मानित किया गया है? तो सर ये आपका सत्यजीत मजुमदार को किया गया। अगला सवाल है, 13 सितंबर 2023 कोनो कोनोशनल ई विधान एप्लीकेशन प्रोजेक्ट का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो सर ये आपका राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया गया। अगला सवाल लेते हैं सर, पांचवी national wheel chair rugby championship 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है सर? तो आपका इसका आयोजन महाराष्ट्र में किया गया, बिल्कुल। महाराष्ट्र ने कर्नाटक को हराकर खिताब जीता, बिल्कुल। इसमें बिहार टीम ने कांस्य पदक जीता, बिल्कुल। यानी कि उपयुक्त सब सही है सर, ठीक है। चलिए ओके, अगला सवाल है बेटा कि हाल ही में भारत के पहले अंडरग्राउंड ट्रांसफार्मर सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो सर अंडरग्राउंड ट्रांसफार्मर सेंटर ये आपका किया गया है कहीं और नहीं बल्कि आईटी सिटी बेंगलुरु। बेंगलुरु को आईटी हब भी बोला जाता है, तो ये बेंगलुरु में किया गया है। चलिए अगला सवाल है एडिटोरिया का सवाल नंबर 36, हाल ही में किस राज्य के विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट प्रदान किया गया है? किस राज्य के विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को? तो मतलब कुल मिला के पूछ रहा है कि विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन जिसको ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट मिला गया, तो विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन कहाँ पे है? तो सर विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन कहीं और नहीं बल्कि आंध्र प्रदेश में। फीबा बास्केटबॉल वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल में सर्बिया को हराकर पहली बार बास्केटबॉल वर्ल्ड कप का खिताब किस देश ने जीता है? तो पहली बार वर्ल्ड कप का खिताब किसने जीता है सर? तो ये आपका जर्मनी है, जो कि सर्बिया को हराकर बास्केटबॉल वर्ल्ड कप जीता है सर, ठीक है। अगला सवाल है, मैक्सिको ने हार्मोसिलो में आयोजित तीरंदाजी विश्व कप 2023 में भारतीय तीरंदाज प्रथमेश जावरकर में कौन सा पदक जीता है? तो सर ये आपके रजत पदक जीते हैं। कौन सा पदक जीते हैं सर? तो आपके रजत पदक जीते हैं। अगला सवाल है सर, 9 सितंबर 2023 को Singapore, Bangladesh, Italy, America, Brazil, Argentina, Mauritius और संयुक्त अरब अमीरात के नेताओं के साथ मिलकर किस संगठन का शुभारंभ किया? किस संगठन का शुभारंभ हुआ है सर? तो ये आपका वै-, वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन। अगला, चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2022 से किसे प्रदान किया गया है? तो ये आपका सर डॉक्टर दीप्यमान गांगुली को प्रदान किया गया है। अगला सवाल है सर, भूटान में थिम्पू में आयोजित सैफ, भूटान में थिम्पू में आयोजित सैफ अंडर 16 चैंपियनशिप 2023 फुटबॉल टूर्नामेंट किस देश ने जीता है? किस देश ने जीता है सर? तो कोई और देश नहीं बल्कि आपका जीतने वाला देश है वो है सर आपका भारत। अगला सवाल है सर जो देखते हैं अभी, यूएस ओपन 2023 की महिला एकल के फाइनल मुकाबले में कोको गाफ ने किसे हराकर खिताब अपने नाम किया है? तो कोको गाफ ने किसको हरा के अपने नाम किया है सर? तो आपका आर्याना सबालेंका को। किसको? आर्याना सबालेंका को हराकर खिताब अपने नाम किया है। हाल ही में one sun one world one grid सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो सर ये आपका नई दिल्ली में किया गया है। अठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत में किया गया है, इसकी थीम क्या है? ये देखो, इसमें से सवाल आना ही आना है बेटा, ठीक है, इसमें से कोई दो राय नहीं कि नहीं आएगा। तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो दिल्ली में आयोजित हुआ था उसका जो थीम था वो था वसुदेव कुटुंबकम, यानी पूरा विश्व एक परिवार है। तो बेटा ये जो अभी करंट अफेयर का जो सेशन चल रहा है आपका एक जनवरी से लेके एक जनवरी 2023 से लेके 7 फरवरी 2024 तक जितनी भी करंट अफेयर है सारी के सारे ये 10 सेट जो आपका एडिटोरियल का इसमें सम्मिलित है, तो एक भी चीज आप बिल्कुल ना मिस करें, ठीक है। चलिए अगला है, हाल ही में भारत ने किस देश से C two ninety five transport aircraft खरीदे हैं? C two ninety five transport aircraft खरीदे, कहाँ से खरीदे हैं सर? तो ये स्पेन से खरीदा गया। सितंबर 2023 में किस देश के नेता और भारत के प्रधानमंत्री ने रणनीतिक साझेदारी परिषद एसपीसी की पहली शिखर स्तरीय बैठक की सह अध्यक्षता की? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका सऊदी अरब हो जाएगा। अगला है, सितंबर 2023 में किस देश के सर्वोच्च न्यायालय ने देश भर में गर्भपात को अपराध की श्रेणी से हटा दिया? यानी कि गर्भपात अब वहां अपराध नहीं रह गया है। तो ये कहाँ पे है सर? तो ये आपका मैक्सिको में। कहाँ पे सर? मैक्सिको में। चलिए अगला है, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को Indian green building council IGBC द्वारा उच्चतम प्लेटिनम रेटिंग के साथ ग्रीन रेलवे स्टेशन प्रमाणन से सम्मानित किया गया है? तो अभी इसके जस्ट अभी आपको बताए थे, तो कोई और नहीं बल्कि विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन है। इसके पहले करंट अफेयर इसी में मैं बताया था आपको कि विजय कौन सा ऐसा रेलवे स्टेशन है विजयवाड़ा जिसको ग्रीन मिला है, कहाँ पे स्थित है? तो सर विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन है, कहीं और नहीं बल्कि ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहाँ पे है सर ये? आंध्र प्रदेश में ये स्थित है सर। ठीक है, चलिए यूएस ओपन 2023 संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। तो पहले कथन हम पढ़ते हैं फिर उसके बाद इस पर विचार करेंगे। तो कथन क्या है सर? पुरुष एकल का खिताब नोवाक जो जोकोविच ने जीता है, बिल्कुल सही है। महिला एकल का खिताब अमेरिका की कोको गॉफ ने जीता है, बिल्कुल सही है। यानी कि राइट आंसर इसका कौन सा हो जाएगा? केवल एक और दो, यानी कि चलिए। और आज का करंट अफेयर का आखिरी से क्वेश्चन है बेटा कि किसानों के अधिकारों पर प्रथम वैश्विक संगोष्ठी का मेजबान शहर कौन सा है? तो प्रथम वैश्विक संगोष्ठी का मेजबान शहर है आपका नई दिल्ली। ठीक है, तो आप सभी के बीच बेटा आपका सेट नंबर वन से लेकर सेट नंबर दस तक आज आपका ये कंप्लीट होता है। क्या होता है आपका ये कंप्लीट हो गया। तो जो भी बच्चे अभी तक एक भी सेट नहीं देखे हैं और जिनको लगता है कि 2023 का हमारा सर करंट अफेयर कंप्लीट नहीं है पूरा, तो मैं बता दूं कि एक जनवरी से लेके कहां से कहां तक, एक जनवरी से लेके एक जनवरी 2023 से लेके सात फरवरी 2024 तक अभी तक सारा जो करंट अफेयर है पूरा का पूरा सेट वन टू सेट दस में आपका करा दिया गया है। ठीक है, तो आप जाएं हमारे VSR ADDA channel पर जाकर आप एक एक सेट भी डेली देखोगे तो दस दिन में आपका पूरा साल भर का करंट अफेयर कवर हो जाएगा। ठीक है, तो चलो बेटा अब आज का जो eduteria का जो सीरीज है हम यहीं पे खत्म करते हैं और फिर हम आपके लिए बेहतर से बेहतर आपके बीच कंटेंट लेकर आते रहेंगे। और मैं आपके लिए एक खास चीज लेकर आया हूं कि अभी बिहार एसएससी, जो अभी बिहार एसएससी इंटर लेवल का जो अभी एग्जाम हो रहा है, आपको बता दूं जो बिहार एसएससी का, बिहार एसएससी प्लस टू लेवल का जो एग्जाम हो रहा है अभी अभी होने ही वाला है कुछ ही दिनों में, ठीक है, तो उसका भी हमारे VSR ADDA पे स्टार्ट हो गया है। और मैं उसमें जीके जीएस पढ़ा रहा हूँ, चंदन सर आपको मैथ पढ़ा रहे हैं, रीजनिंग आपको सुनील सर पढ़ा रहे हैं। तो फिलहाल आप बिहार एसएससी का डेली शाम को लाइव क्लास चलता है छः बजे से। लाइव टाइमिंग आपका कितना बजे से है बेटा? तो आपका सिक्स पी एम, कितना बजे? सिक्स पी एम डेली आप आ जाए और लाइव आपका होता है शाम में बिहार एसएससी के लिए। किसके लिए? तो बिहार एसएससी का यहाँ पे चलता है, आप आए और आके अपना तैयारी को मजबूत बनाएं और एक सीट 2024 में एक सीट अपने नाम जरूर करें। ठीक है बेटा, तो हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलो।
ठीक है। और चलते चलते आपको पता ही होगा कि मेरी आदत है कि जब तक मैं कोई शेरो शायरी ना कर लूँ मुझे मज़ा नहीं आता है। तो मैं बताना चाहता हूँ आपको कि तीर को आगे छोड़ने से पहले पीछे खींचना पड़ता है। जिस तरह से तीर को आगे छोड़ने से पहले पीछे खींचना पड़ता है, उसी तरह अच्छे दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। जिस तरह से तीर को पीछे खींचते हैं सो that वो आगे जाए, उसी तरह से तरीके से अगर आप जिंदगी में पीछे जा रहे हो तो ये मत सोचो कि आप पीछे जा रहे हो, एक तरह से आप आगे ही आने वाले हो, ठीक है। तो स्ट्रगल करने से बिल्कुल मत घबराना, जो स्ट्रगल करता है उसी का एक दिन नाम बनता है, ठीक है। चलो हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much इतना पेशेंस के साथ पूरा वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।